दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। Realme 7i के अगर आप यूज़र हैं तो एक बड़ी अपडेट Realme 7i के उन यूजर्स के लिए जिन्होंने अभी तक android 11 पर अपडेट नहीं किया है। एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुकी है, open beta के लिए आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। किस तरह से अप्लाई करना है और क्या-क्या कंडीशन है, चलिए जल्दी से आपको बता देते हैं। तीस अप्रैल के, यहाँ पर तीस अप्रैल को एप्लीकेशन चैनल जो है वहाँ पर ओपन की गई थी और आज भी यह अवेलेबल है। क्योंकि open beta में बहुत सारा टाइम मिल जाता है यूजर्स को अप्लाई करने का, ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी अप्लाई करो मतलब लिमिटेड स्लॉट्स है ये ख़त्म हो जाएगी, तो ऐसी बात नहीं है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं अभी भी। इसके लिए कंडीशन क्या है दोस्तों, यहाँ पर realme ने साफ तौर पे कहा है कि अगर ये 43 पे आपका डिवाइस है तो ही आप open beta के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर ये 43 पे आपका डिवाइस नहीं है फिर भी कोई पुराना ही अब वर्जन है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। जाके एक बार फ़ोन के सेटिंग्स में चेक कर लीजिएगा। अब बात करते हैं कि stable update कैसे मिलेगी। दोस्तों stable update को, इसी अपडेट को open beta जो अपडेट आपको मिलेगी उसी को स्टेबल के तौर पर भी रिलीज़ करेगी इस बार realme, यानी कि अगर कोई यूजर्स अप्लाई नहीं करता है open beta के लिए तो उसको भी ये अपडेट मिलने के ज़्यादातर चांसेस हैं। तो आप अप्लाई ना भी करेंगे तो भी हो सकता है ये अपडेट आपको मिल जाए, लेकिन बेहतर होगा कि अगर आपको अपडेट चाहिए ही तो आप Realme 7i के यूज़र हैं तो वहाँ पर open beta application form को फिलअप कर दीजिए। एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर यहाँ पे कैसे किया जाता है, अगर चैनल पर नए हैं तो आपको पता नहीं होगा, चलिए हम आपको आगे बता देते हैं। चलना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जब सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन में आएंगे तो ऊपर में राइट साइड में एक सेटिंग जो यहाँ पे आइकॉन दिखाई देगी, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको ट्रायल वर्जन दिखाई देगा। ट्रायल वर्जन पर क्लिक करेंगे तो open beta दिखाई देगी। Open beta पर जब आप क्लिक करेंगे तो एक एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगी जिस पर 10 सेकंड तक आपको वेट करना है। उसके बाद अप्लाई नाउ की जो पेज है वो हाईलाइट हो जाएगी, जो आइकॉन है वो, और उसके बाद अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कोई भी मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी डाल देना है और उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करते हुए सबमिट कर देना है। काफ़ी आसान तरीके से आप जो है अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद आपका एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर रिव्यू में, एक या दो दिन तक अंडर रिव्यू रहेगा। हालांकि open beta application जो अप्लाई करते हैं उनको एक ही दिन में मिल जाती है, लेकिन मैक्सिमम एक से दो दिन लग सकता है आपका जो है अप्रूव होकर अपडेट आने में। सी फोर्टीन अपडेट वर्जन आपको देखने को मिलेंगे android 11 के, जो कि लगभग स्टेबल हो चुके हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चाहे तो टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। किसी भी परेशानी से या फिर किसी भी प्रॉब्लम का हल चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी बहुत सारे वीडियोज़ की, जहाँ पे आपके बहुत सारे फ़ोन के इशूज़ को फिक्स किया जा सकता है। हम मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.